नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? जैसा कि पिछले वीडियो में आपने देखा था, मैंने आपको बताया था कि कैसे डीलरशिप ने कुछ लोगों को मेरे घर भेजा था बात करने के लिए और वो पेपर साइन कराने के लिए कि मैं सेटिस्फाइड हूँ डीलरशिप से, जबकि ऐसा कुछ था नहीं। सो मैंने उनसे पोलाइटली उस चीज़ के लिए डिनाई कर दिया। और अब हुआ ये कि उससे नेक्स्ट डे डीलरशिप ने मुझे ये मेल करा है और मेल क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। सो, दोस्तों, इस मेल पे उन्होंने लिखा है कि this is regarding delivery of your vehicle, this as per our discussion at the time of PDI before delivery you mentioned small scratch on the bumper to be repainted. तो यहाँ पर इन्होंने लाइक uh, मेरे ऊपर ही ब्लेम डाल दिया कि वो मैंने पीडीआई के टाइम पे स्क्रैच मुझे मिला था बम्पर पे और मैंने वो रीपेंट करने के लिए कहा था। आप पूरा मेल पढ़ सकते हैं कि क्या क्या इन्होंने और कहा है इस पर। और साथ ही इन्होंने ये भी कहा है कि मैं ये वीडियो यूट्यूब चैनल पे से अपने हटा लूँ, remove the video from your YouTube channel as it is negatively impacting on our brand image. So इसका फिर आ, मैंने जवाब भी दिया है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। पीडीआई के टाइम पे आखिर कौन, पीडीआई का मतलब क्या होता है, लाइक पीडीआई के टाइम पे यही तो देखना होता है कि गाड़ी पे कोई स्क्रैच या कोई इस तरीके की चीज़ें नहीं है। सो यही सारा जवाब मैंने इनको दिया है। तो दोस्तों ये देखिए कि मेरे पास वो रिकॉर्डिंग थे, उसके बावजूद भी ये मेरे ऊपर ब्लेम करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर मेरे पास कोई प्रूफ नहीं होता तो फिर क्या होता, वो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने इनको ये इसका जवाब दे दिया है। और फाइनली मैंने इनको इसमें ये भी बोला है कि मैंने इसमें ये मैंने कोई कंप्लेंट नहीं करी है और मैं मैंने एक फीडबैक दिया है अपना। I just share my actual experience. तो वीडियो हटाने का तो कोई मतलब नहीं है। और फाइनली मैंने इनको बोला कि इनफैक्ट ब्लेमिंग कस्टमर, आप अपनी सर्विस के काम करो, कस्टमर को अच्छी सर्विस दो तो कस्टमर अपने आप आपको अच्छी रेटिंग देगा, that's all. तो दोस्तों इसके बाद फाइनली मेरे पास Hyundai India से भी नेक्स्ट डे Call आया और उन्होंने मुझे अश्योर किया, ये सब चीज़ें जानने के बाद मुझे अश्योर किया कि इसका वो एक प्रॉपर सोल्यूशन करेंगे। हालांकि मैंने उनको बोला था कि ये मेरी तरफ से कोई कंप्लेंट नहीं है और ये एक कस्टमर फीडबैक है, जो मेरे साथ हुआ वो मैंने आपको बताया है। It is now up to Hyundai कि अगर वो इम्प्रूव करना चाहते हैं तो किस तरीके से इसको इम्प्रूव करें, वो it is totally upon Hyundai. So इसमें अब मैं लाइक कंप्लेंट जैसा ऐसा कुछ नहीं है कि मैं इसको वापस ले लूँ या मैं सेटिस्फाइड हो जाऊँ, because satisfied होने जैसा इसमें कुछ है नहीं। जो मेरे साथ हो गया वो तो हो चुका है, सो वो बदला नहीं जा सकता। सो इसमें सेटिस्फाइड जैसा अब कुछ नहीं है, this is just a feedback. तो मैंने उनको यही बोला, तो उन्होंने फिर उनका ये था कि एक बार मिल के बैठते हैं, बात करते हैं इसके ऊपर, उसमें डीलरशिप भी होगी और लाइक Hyundai India के लोग भी होंगे। सो उस डीलरशिप पे जाने के लिए तो मैंने मना कर दिया because I am not comfortable. और बाकी मैंने उनको कॉमन जगह बोला था मिलने के लिए, बट फिर बात यही हुई है कि एक किसी और डीलरशिप पे बैठेंगे उनके Hyundai के ही, और वहाँ पर ये बैठ के बात की जाएगी। उसके बाद उनसे उन्होंने Hyundai India से जो Call आया था उन्होंने ही मुझसे बोला था कि एक बार मैं जो डीलरशिप है, डीलरशिप के जो ऑनर हैं वो मुझसे बात करना चाह रहे हैं और एक बार उनसे भी बात कर लूँ। तो उनके कहने पर मैंने उनसे बात करी। हालांकि जो ऑनर थे he was very gentleman, और उनको देखो ऑनर हर चीज़ तो नहीं देख सकता, तो उनको इसके बारे में जब पता चला उन्होंने लाइक उन्होंने ही सबको काफ़ी टाइट किया पूरे स्टाफ को, और इसी की वजह से सब लोग मेरे घर तक भी आए भाग के। तो उन्होंने अपने स्टाफ की तरफ से सॉरी बोला और गलती मानी कि उनके स्टाफ की तरफ से ये प्रॉब्लम हुई है, और उन्होंने ये कहा कि लेट्स वर्क ऑन इट कि कैसे हम इसको सुधार सकते हैं और वो जो ट्रस्ट है वो कैसे गेन कर सकते हैं, बिकॉज़ मैंने उनकी डीलरशिप पे जाने के लिए साफ़ मना कर दिया कि अब मैं सर्विस के लिए किसी भी चीज़ के लिए मैं नहीं जा सकता। इनफैक्ट वो लाइक अब कभी मैं गाड़ी तो वहाँ छोड़ नहीं सकता, और शायद वो अलाउ, ये मुझे पता नहीं कि वो मुझे अलाउ करें नहीं करें जाने का वहाँ पर सर्विस में और वो रिकॉर्डिंग वगैरह वो सब करने का, बिकॉज़ वो तो मैं करता हूँ, वो तो मुझे करना है। अपनी गाड़ी की जब भी मैं सर्विस कराऊँगा मैं रिकॉर्डिंग करूँगा, आप लोगों के साथ शेयर करूँगा कि लाइक कैसे सर्विस हुई है, क्या क्या हुआ है, कितना खर्चा आया है, कैसे जो भी एक्सपीरियंस रहेगा यार वो तो मेरा काम है, वो तो मैं करूँगा। तो मुझे नहीं लगता कि शायद वो अलाउ करेंगे या नहीं करेंगे, लेट्स सी, वो देखते हैं क्या होता है। तो फाइनली अब ये हुआ है कि जब वो Call करते हैं ये लोग, चाहे वो डीलरशिप से हो चाहे Hyundai India से हो, तो काफ़ी अच्छे से बात करते हैं, काफ़ी अच्छे से बातें होती हैं, सब चीज़ें होती हैं। लेकिन जब मेल आते हैं तो वो इस तरीके के मेल होते हैं कि उसमें वो कुछ और ही लैंग्वेज जारी होती है, वो उसकी डायरेक्शन कहीं और ही होती है। तो वो थोड़ा सा ना अभी कुछ मामला ना समझ में आ नहीं रहा है, मतलब मैं तो बहुत कंफ्यूज हूँ इस चीज़ में कि ये आखिर किस तरीके से गेम खेल रहे हैं या क्या हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा है अभी। तो संडे को फाइनली मीटिंग फ़िक्स हुई है जिसमें Hyundai India ने इनिशिएट किया है। वो बैठेंगे, उनके सीनियर्स होंगे, रीजनल हेड वगैरह, और डीलर प्रिंसिपल भी होंगे वहाँ पर, डीलरशिप से जो उनके ऑनर वगैरह हैं वो भी बैठेंगे। तो वो ये मीटिंग होगी गाज़ियाबाद में एक दूसरी Hyundai की डीलरशिप है ड्रीम Hyundai, वहाँ पर संडे को चार बजे शाम को। सो लेट्स सी कि क्या फिर निकल के आता है। हालांकि मेरी तरफ से बार बार यही था कि मैंने जो फीडबैक देना था वो अपना दे दिया, it is now totally up to you कि आप उसको किस तरीके से मैनेज करते हैं। बट स्टिल वो इंसिस्ट कर रहे थे एक बार आप ज़रूर आएँ वहाँ पे और दोनों तरफ की बातें हम सुनेंगे, तब लाइक देखेंगे क्या हुआ है। तो ठीक है, एटलीस्ट अगर मैंने फ़ीडबैक दिया है तो मैं जाऊंगा एक बार, मेरे मेरे पास सारी चीज़ें हैं और मैं बात करूंगा।
लेकिन एक चीज़ यहाँ पर और भी है कि मैं नहीं चाहता किसी भी वे में कि मेरी वजह से किसी की या मेरी कंप्लेंट की या फीडबैक की वजह से किसी की जॉब जाए या किसी को कोई जॉब का नुकसान हो, बिकॉज़ यार जॉब बहुत मुश्किल से मिलती है किसी को, किसी की ना पूरी फैमिली चल रही होती है इसके ऊपर। सो, ये मेरा मकसद नहीं है बिल्कुल भी कि इससे किसी को नुकसान हो। मेरा मकसद इससे सिर्फ़ और सिर्फ इतना है कि कस्टमर को जो उसका हक है वो मिलना चाहिए, उसके साथ कोई चीटिंग ना हो, किसी का नुकसान हो। ये मेरा कोई भी इंटेंशन नहीं है इस वीडियो को बनाने के लिए या इस कंप्लेंट को करने के लिए। इट इज़ जस्ट लाइक अगर आप पैसे दे रहे हो तो आपको एज अ कस्टमर आपको अच्छी सर्विस मिले, दैट्स ऑल। सो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का आपके इस कंटिन्यूस सपोर्ट के लिए। और जो भी मीटिंग में होगा मैं आपको बताऊंगा। हालांकि मेरी फैमिली थोड़ा सा लाइक उनको कंसर्न है कि मैं डीलरशिप पे ना जाऊं, बिकॉज़ उन्होंने वो अजीत भाई का वीडियो देखा हुआ है जो अरुण पवार भाई ने डाला था कि जिसमें Hyundai डीलरशिप ने उनके साथ वो मारपीट करी थी और वो सब चीज़ किया था। तो वो सब चीज़ देख के ना देखो होता ही है, एक फैमिली को एक डर होता ही है, बिकॉज़ डीलरशिप किसी का कोई भरोसा नहीं है, जब तक किसी को बरतोगे नहीं कोई भरोसा नहीं है, तो एक डर होता ही है और इसीलिए उनको थोड़ा कंसर्न है। बट देखते हैं यार, बात तो करनी है, एक बार देखते हैं क्या होता है क्या निकलता है। और अगर कुछ होगा मुझे या मेरे साथ कुछ होता है तो ये बात तो सबको पता है कि इसमें फिर मैं डीलरशिप और Hyundai India दोनों इन्वॉल्व होंगे। सो लेट्स होप ऐसा कुछ ना हो, ये लाइक हम हमारा एक मन का ही वहम ही निकले, वो ज़्यादा बेटर है। सब कुछ पॉजिटिव वे में निकल जाए और इसका बेनिफिट मिले कस्टमर्स को, आने वाले सबको मिले और एक फेयर एक सिस्टम बने। तो थैंक यू दोस्तों आप सब लोगों के सपोर्ट के लिए। मैं बताऊंगा जैसा भी होता है, कल मीटिंग के बाद एक वीडियो बनाऊंगा और बताऊंगा आपको कि क्या रहा। Keep supporting and thank you, thank you very much.